टीवी सीरियल अनुपमा में बीदे कुछ समय से पहले ही पांस साल का लिपाया है जिससे कहानी में स्टार कास्ट काफी हद तक बदली नजर आए इस शो में रुपाली और गौरफ के साथ कई नए चेहरे नजर आ रही है शो में अब छोटी अनु यानि आध्या करोल और भट नागर निभा रही है जो पहले दिन से ही अपने अक्टिंग से फांस को काफी इंप्रेस कर चुकी है इस सीरियल में दिखाया जा रहा है कि छोटी अनु अपनी मा अनुपमा को बिल्कुर पसंद नहीं करती जिस वज़से वो उनके साथ बत्तमीजी भी करती है इतने नहीं वो अपने पापा अनुच को भी सुना देती है शुरुवात में औरा को अपने दमदार एक्टिंग के लिए काफी पसंद किया जा रहा था लेकिन औरा को अपने रोल के चलते काफी ट्रोलिंग का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में शो के लीड हिरोई रुपाली गांगली और छोटी अनुच से नराज होगा लेकिन बच्चे ऐसे ही होते हैं खास कर टीनेज में रुपाली कहती हैं जब आप उनसे कुछ भी कहते हैं तो बच्चे चीजों को लेकर थोड़े अडियल हो जाते हैं वो इसे बहुत इमोशनल रूप से लेते हैं और उस उम्र में एक अलग तरीके से रियाक करते हैं और इमोशनली भड़क जाते हैं रुपाली गांगली ने सभी से रिक्वेस्ट की कि वो आध्या को ट्रोल ना करें इस दौरान रुपाली ने अपने फैंस के आध्या और अनुच के एक सीन के बारे में भी बात की रुपाली कहती हैं और आध्या के बंधन को स्क्रीन पर देखने में मज़ा आता है मेरी असल जिंदगी में भी मेरा बेटा मेरे पती से अधिक जुड़ा हुआ है क्योंकि वो बहुत शांदार पिता है आपको बता देक एसी खबरे हैं कि ट्रैक में आध्या का किरदार आगे जाकर और भी ज् मिलकर अनुपमा और अनुज को हमेशा के लिए दूर करने की साजिशे भी रचते नज़राएंगे हाला कि अब देखना तो यह है कि और आको आने वाले वक्त में जनता का प्यार मिलता है या फिट ट्रोलिंग